Hey guys, welcome to Resource Point. आज हमने यहाँ पे डिस्कस करने वाले ये हमारी BPSC की नाइन्थ पार्ट है। तो फाइनली <laughs> ये वीडियो आ चुकी है जिसमें मैं अपनी जो OPTIONAL है, मेरी GEOGRAPHY OPTIONAL, उसकी स्ट्रैटेजी और बुक लिस्ट आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो बुक लिस्ट मैं दोनों बताऊँगी, हिंदी माध्यम में भी और इंग्लिश माध्यम में भी। तो दोनों बुक लिस्ट हम लोग देखने वाले हैं और मेरी क्या स्ट्रैटेजी रही, मैं कैसे फॉलो कर पाई, मैं कैसे कंप्लीट कर पाई और GEOGRAPHY के लिए मैं कितना पढ़ी, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगी। और कितना ज़रूरी है पढ़ना, कितना आप लोग पढ़ोगे मिनिमम से मिनिमम, तो आपका यहाँ पे एक अच्छा मार्क्स से आप जो है अच्छे मार्क्स के साथ आप लोग निकल सकते हो। तो चलिए पहले देख लेते हैं। तो पहले हम लोग यहाँ पे सिलेबस देखेंगे एज़ यूजुअल। आप लोग की कोई भी OPTIONAL है तो BPSC के वेबसाइट से आप लोग OPTIONAL की जो उनकी लिस्ट होती है वो सिलेबस को डाउनलोड कर लीजिए, वो उन, वहीं पे आप लोग को मिल जाएगा आराम से। तो ये इनकी पीडीएफ फॉर्म में होती है, बट मैं इमेजेस के फॉर्म में आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पे दो सेक्शन होते हैं, ठीक है, GEOGRAPHY में। एक पहला पार्ट आपको देखने को मिलेगा जिसमें फिजिकल GEOGRAPHY है। फिजिकल GEOGRAPHY में भी आपको छोटे-छोटे पार्ट देखने को मिलते हैं, geomorphology, climatology, oceanography and ecosystem. फिर उसके बाद आपका पार्ट बी इसी में आता है जो कि ह्यूमन एंड इकोनॉमिक GEOGRAPHY है। ह्यूमन एंड इकोनॉमिक GEOGRAPHY में आपको देखने को मिलेगा डेवलपमेंट ऑफ ज्योग्राफिकल थॉट्स है, और उसके बाद आपका ह्यूमन GEOGRAPHY है, फिर सेटलमेंट GEOGRAPHY है, एंड then यहाँ पे आपका ओशनोग्राफी, अच्छा यही है आपका, फिर पॉलिटिकल GEOGRAPHY है एंड इकोनॉमिक GEOGRAPHY है, ठीक है। तो ये फर्स्ट सेक्शन में आपका दो पार्ट होता है, part A part B, physical geography and human and economic geography, ठीक है। फिर आते हैं हम लोग पार्ट सेकंड में। पार्ट सेकंड हमारा पूरा GEOGRAPHY ऑफ इंडिया है, भारत की GEOGRAPHY के बारे में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें हम लोग physical aspect, human aspect, resources क्या क्या है, एग्रीकल्चर कैसी है, industry, transport and trade, settlement, फिर रीजनल डेवलपमेंट, पॉलिटिकल आस्पेक्ट, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे कवर करते हैं। इसी के साथ साथ आपका पेपर टू में क्या होता है, तो GEOGRAPHY of Bihar. GEOGRAPHY of Bihar में आपको बेसिकली जो आप लोग इंडिया के बारे में पढ़ते हो जितनी सारी टॉपिक्स, वो सारी टॉपिक्स आप लोग को GEOGRAPHY ऑफ बिहार में कवर करना होता है, ठीक है। तो ये पार्ट वन पार्ट टू हो गया। पेपर आपका GEOGRAPHY का एक ही होता है जो कि थ्री हंड्रेड मार्क्स का होता है, ठीक है। और टोटल आपको सिक्स, अ, क्वेश्चन लिखने होते हैं। सिक्स में भी आपका एक एक क्वेश्चन जो है वो फिफ्टी मार्क्स का होता है, और फिफ्टी मार्क्स में भी आप देखो एक क्वेश्चन में आपका सब पार्ट होते हैं, यानी कि ए बी सी करके इस तरीके का होता है, या फिर ए और बी होता है जो कि पच्चीस पच्चीस नंबर का हो, या फिर आपका जो है इस तरीके से बीस बीस दस नंबर का हो। तो इस तरीके से आपका डिवाइडेड होता है, फाइन। तो ये पूरी सिलेबस हो गई। आप लोग सिलेबस एक बार अच्छे से डाउनलोड कर लीजिए, उसको देख लीजिए, और जितने भी सिलेबस में आपके वर्ड टू वर्ड है ना, ये सारी चीज़ें कंप्लीट करने का कोशिश कीजिएगा। आप लोग एक ऐसी ही बुक मैं आपको बताऊंगी जिसमें आपको सारे टॉपिक मिल जाएंगे। GEOGRAPHY, GEOGRAPHY चूज़ करने के पीछे आपको सबसे पहला फ़ायदा ये मिलेगा ना कि इसकी मार्केट में जो मटेरियल है वो बहुत ज़्यादा है, चाहे आप इंग्लिश मीडियम से हो या फिर हिंदी माध्यम से हो, आपको मटेरियल के लिए कभी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे आपको दोनों बताऊंगी, एक तो बुक्स, बुक लिस्ट बताऊंगी, स्ट्रैटेजी बताऊंगी, और साथ ही साथ जैसे आप लोग बुक पढ़ो या फिर आप लोग को कोचिंग इंस्टीट्यूट कहीं पे भी ज्वाइन करना तो आप, आप लोग कर सकते हो, वो आप लोग की फ्रीडम है। लेकिन ऑनलाइन भी मैं आप लोग को बताऊंगी कि ऑनलाइन कौन-कौन से चैनल ऐसे हैं जिससे कि आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले मेरी स्ट्रैटेजी आप लोग सुन लीजिए, बुक लिस्ट सुन लीजिए। सबसे पहले मेरी स्ट्रैटेजी ये थी कि मैं एन सी ई आर टी को फॉलो करूँ। एन सी ई आर टी को मैं फॉलो की हूँ, वो भी ब्लाइंडली एकदम क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक। Class six, seven, eight, nine, ten तक आपको एक ही बुक देखने को मिलेगा, बट इलेवेंथ में दो बुक होते हैं, ट्वेल्थ में आपके दो बुक होते हैं, ठीक है। तो ये सारे बुक को मैं बहुत अच्छे से कवर की हूँ, वर्ड टू वर्ड कवर की हूँ, मल्टीपल रिविजन दी हूँ, और इसी के साथ एक ऑक्सफोर्ड एटलस भी रखी हूँ, और इसमें आपका जो है पूरे वर्ल्ड का, इंडिया का दोनों देखने को मिलता है। और मैप भी आप अपने पास रखिए, वर्ल्ड का मैप और इंडिया का मैप, जो भी आप पढ़ते हो उन सारी चीज़ों को आप मैप में लोकेट करने का कोशिश कीजिए, क्योंकि आप जितने भी क्वेश्चन लिखोगे और उन सबका जितना भी आंसर आप लिखोगे उसमें एक प्रॉपर अगर आप मैप बना देते हो, डायग्राम बना देते हो, तो उससे मार्क्स फेच करने में आसानी होती है, ठीक है। तो ये मेरी स्ट्रैटेजी थी कि मैं बेसिक बुक्स पे ज़्यादा फोकस करूँ रैदर देन ये सारे बुक्स में। मैं रेफरेंस बुक का भी बहुत ही ज़्यादा मैं यूटिलाइज़ की हूँ, लेकिन कुछ कुछ टॉपिक्स को लेकर जो कि आपको ये बेसिक बुक्स में नहीं कवर देखने को मिलेंगे। तो जैसे पेपर वन में फिजिकल GEOGRAPHY और ह्यूमन GEOGRAPHY है, तो फिजिकल GEOGRAPHY के लिए मैं क्लास इलेवेंथ का तो आपको बोलूँगी ही, क्योंकि फिजिकल GEOGRAPHY है उसमें बहुत अच्छे तरीके से वो उस बुक में दिए गए। साथ ही सविंदर सिंह की बुक बहुत अच्छी है, इसमें आपका ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी और जियोमॉर्फोलॉजी ये सारी चीज़ें कवर हो जाएगी जितना आपको एग्जाम के लिए ज़रूरत हो। ऐसे आप लोग देखो कि जियोमॉर्फोलॉजी सविंदर सिंह की एक अलग से भी बुक आती है जिसमें बहुत अच्छे तरीके से दी गई है। मैं वो भी बुक को थोड़ा बहुत स्टडी की हूँ, बट मुझे ऐसा नहीं लगता है कि उसकी एज मच नीड है। अगर आप लोग वो सारी बुक को अगर उतना फॉलो नहीं करोगे तो भी चलेगा, लेकिन सविंदर सिंह की जो बेसिक बुक आती है फिजिकल GEOGRAPHY करके नाम है उसका, ब्लू कलर की उसकी फेस है, क्योंकि मैं तो इस बुक को ली थी 2018 में, राइट, अ, 18 स्टार्टिंग में ही ली थी, तो अभी उसकी अपडेटेड वर्जन भी आ चुकी होगी। तो जो भी अपडेटेड वर्जन रहेगा या फिर जब आपको एग्जाम देना रहेगा तभी आप लोग अपने सारे बुक्स को परचेज़ कीजिए, क्योंकि वो ज़्यादा बेनिफिट होता है आपको, उसमें अपडेटेड आपके सारे, अ, जो डेटास है वो होते हैं, तो वो ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो मैं तो पुराने बुक से पढ़ती हूँ, तो ये रहा सविंदर सिंह की बुक जिसमें आपका फिजिकल GEOGRAPHY पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। Next coming to the human geography. Human geography आपका क्लास ट्वेल्थ में ह्यूमन GEOGRAPHY करके एक एन सी ई आर टी है, उसको ज़रूर रीड कीजिएगा, क्योंकि उससे आपकी जो बेसिक, अ, ह्यूमन GEOGRAPHY से जितनी भी बेसिक टर्मिनोलॉजी है ना, उसकी डिफरेंस और उसकी जो डेफिनेशन है वो आपको क्लियर हो जाएगी। अगर एक बार वो क्लियर हो जाएगी तो फिर चीज़ें समझने में आपको टाइम नहीं लगेगा। और एक माजिद हुसैन की बुक है जो आपका ह्यूमन GEOGRAPHY करके आता है, वो बहुत सिंपल लैंग्वेज में है, इंग्लिश मीडियम के लिए भी और हिंदी मीडियम के लिए भी। हिंदी मीडियम के लिए क्या है कि सविंदर सिंह आपको फिजिकल GEOGRAPHY का वही, अ, फॉलो करना है और एन सी ई आर टी फॉलो करनी है। लेकिन अगर, अ, ह्यूमन GEOGRAPHY की बात करूं तो माजिद हुसैन आप फॉलो कर सकते हो, साथ ही डी आर खुल्लर भी आप लोग फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो ये हिंदी मीडियम के लिए। इंग्लिश मीडियम के लिए मुझे लगता है Majid Hussain is the best book, क्योंकि बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में इसमें दिया गया है और आप आराम से समझ सकते हो और इंटरेस्ट भी आएगा आपको पढ़ने में।
पेपर टू में आए तो यहाँ पे इंडियन GEOGRAPHY है, जो कि मैं पूरी तरीके से माजिद हुसैन का ही पढ़ी हूँ। माजिद हुसैन की बुक बहुत सिंपल होती है, अच्छी होती है, डायग्राम वगैरह, मैप वगैरह जितनी ज़रूरत है वो सब मिल जाएगी। और मेन बात है कि आपके सारे टॉपिक्स जितने भी सिलेबस में दिए गए ना, वो सारे कवर्ड हो जाते हैं इसी बुक में। और हिंदी की अगर मैं बात करूँ तो इंडियन GEOGRAPHY के लिए आप लोग डी आर खुल्लर फॉलो कर सकते हो या फिर माजिद हुसैन भी आप लोग फॉलो कर सकते हो। दोनों में ऐसा खास डिफरेंस नहीं है, सारे टॉपिक आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। बिहार GEOGRAPHY के लिए मैं नो your Bihar, जो एज यूजुअल मैं प्रीलिम्स के लिए बताई हूँ, बस वही मैं इसमें भी फॉलो की हूँ। मैं कुछ एक्स्ट्रा बिहार के लिए नहीं पढ़ी थी, क्योंकि आपको वहाँ ऑप्शन दिया रहता है कि आपको उसको ऑप्ट करना है कि नहीं, लिखने हैं कि नहीं। तो मैं लिखी थी ज़रूर, लेकिन वो क्या होता है ना कि मैं एकदम से स्टैटिक पोर्शन आपका कंप्लीट हो जाता है। नो your Bihar आपका हिंदी में भी आता है, इंग्लिश में भी आता है, तो आप लोग किसी मीडियम से हो, आप लोग इसको परचेज़ करके पढ़ सकते हो। तो मैं बुक लिस्ट बहुत कम बता रही हूँ क्योंकि मैं इतने ही कम फॉलो की हूँ। मैं पहले भी बताई हूँ आपका कि मेरा स्ट्रैटेजी हमेशा से ये रहा है कि मैं बुक लिस्ट ज़्यादा ना फॉलो करूँ, कम फॉलो करूँ, लेकिन हाँ उसको मल्टीपल टाइम्स पढ़ूँ, अच्छे से पढ़ूँ। और साथ में मैं करंट अफेयर्स को ज़रूर इंक्लूड करके चलती हूँ। करंट अफेयर्स अगर कोई भी टॉपिक से रिलेटेड है, जैसे प्लेट टेक्टोनिक से रिलेटेड है, तो कुछ भी अगर करंट में है तो आप उसको कोट कर सकते हो। इंडियन ओशन से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो उसमें अगर कुछ आपका उससे मिलता जुलता कुछ अगर आप लोग जो डिमांड है क्वेश्चन का उससे मिलता जुलता कुछ आप उसमें अगर इंक्लूड कर सकते हो तो ज़रूर इंक्लूड कीजिए कि रिसेंट में क्या चल रहा है, इंडियन ओशन में क्या प्रॉब्लम है, ये पूछे जाते हैं। जितना आप करंट की टॉपिक इंक्लूड करोगे ना, उतना ज़्यादा आपका जो आंसर है वो खूबसूरत हो जाता है। तो ये सारी बातें हैं, ये सारी बुक लिस्ट है। आप लोग कम बुक लिस्ट के पीछे भागिए। मटेरियल में ऐसा कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट का मटेरियल मैं फॉलो की थी, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ टॉपिक ऐसे होंगे जो आप खुद से भी पढ़ के नहीं समझ पा रहे हो, तो इसके लिए ऑनलाइन आपको देखने को मिलेगा कि काफ़ी चैनल्स हैं जो कि GEOGRAPHY OPTIONAL के लिए है। मुझे एक अच्छा लगता है जो कि है UPSC 360, ये आप लोग फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे आपको सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे बहुत अच्छे तरीके से। वहाँ पे एक सर है, आ, वो आपको कवर अप करा देते हैं। तो UPSC 360 एक चैनल है। साथ ही आप लोग हिमांशु 505 है, आ, हिमांशु 500 प्लस है, ठीक है, हिमांशु 500 प्लस है। उसका चैनल का नाम मुझे नहीं याद आ रहा, बट आप लोग हिमांशु 500 प्लस भी अगर आप लोग सर्च करोगे ना तो आपको मिल जाएगा। तो ये सब क्या है ना कि ऐड ऑन करने के लिए है कि आपको अगर कोई टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है तो बेटर तरीके से आप समझ सकते हो। और अगर आप लोग को नोट्स लेना है, जैसे अगर चाहते हो कि ये सारे बुक्स छोड़कर एक नोट से ही पढ़ ले, तो हिमांशु 500 प्लस भी आप लोग जो है GEOGRAPHY OPTIONAL का नोट्स ले सकते हो। इसमें 500 प्लस क्वेश्चन है, उसके आंसर फॉर्मेट में ये इस नोट्स में है, तो वो भी आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। मैं तो फॉलो नहीं की हूँ इसलिए मैं ज़्यादा आपको आइडिया नहीं दे पाऊँगी, बट ये मैं ऑल्टरनेटिव आप लोग को बताते जा रही हूँ कि हाँ, आप लोग को अगर किताब पढ़ने से ही नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग और क्या अल्टरनेटिव सोर्सेज आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो बस मैं इतना ही बोलूँगी और यही मेरी स्ट्रैटेजी रही थी, मैं इतनी ही पढ़ी थी। और GEOGRAPHY OPTIONAL के लिए मैं ऐसा बोलूँगी, ऑप्शनल देखिए जितना ज़्यादा आप पढ़ सकते हो उतना ज़्यादा पढ़िए, क्योंकि इसमें सबसे बड़ी फंसने की बात ये होती है ना कि एक क्वेश्चन में आपका तीन सब क्वेश्चन होता है, जैसे फिफ्टी मार्क्स के टोटल है तो मानिए ए बी सी में आपका डिवाइडेड है, तो ए आपका ट्वेंटी मार्क्स का है, बी आपका फिफ्टीन मार्क्स का है, सी आपका फिफ्टीन मार्क्स का है। तो आपको अगर ए आ रहा है, बी आ रहा है और सी नहीं आ पा रहा है तो फिर आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे, फिर आपको ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तो जितना ज़्यादा आप पढ़ सकते हो, ऐसा भी नहीं है कि एक ही टॉपिक से रिलेटेड आपका तीनों क्वेश्चन आते हैं, नहीं, इंटरचेंज करके भी देखते हैं देते हैं। आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर आप लोग देख सकते हो तो ज़रूर देखिए। और रिसोर्स पॉइंट में भी आप लोग देख सकते हो कि GEOGRAPHY OPTIONAL का मैं सिक्सटी फोर्थ में जो हमारे टाइम में क्वेश्चन आया था वो सब मैं अपलोड की हुई हूँ, तो G S one G S two भी मिल जाएगा, तो आप लोग सर्च करके देख सकते हो। तो मैं यही बताना चाह रही हूँ कि G S one G S two में आप लोग एक स्ट्रैटेजी बना सकते हो कि आप लोग किस टॉपिक को कंप्लीट करना है, किस टॉपिक को नहीं कंप्लीट करना है। बट OPTIONAL ऐसा है ना जो कि आपको, अ, या तो लिस्ट में आपका नाम देगा या तो लिस्ट से आपका नाम निकाल देगा। तो आप लोग देखते हो कि जो भी लोग, अ, मेरिट लिस्ट में नाम आते हैं वो सिर्फ OPTIONAL की वजह से ही आते हैं, क्योंकि G S one G S two में सबको लमसम इतने ही मार्क्स मिलते हैं, ना ज़्यादा ऑन एन एवरेज आपका थोड़ा ही अप डाउन अप डाउन देखने को मिलता है, बट GEOGRAPHY में बहुत ज़्यादा आपका डिफरेंस हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए आपको अच्छे से पढ़ना होगा, पूरा पढ़ना होगा। इसमें कोई भी ऐसी मैं बात नहीं बोल सकती हूँ कि आप ये टॉपिक छोड़ दो, ये टॉपिक पढ़ लो, ये टॉपिक, क्योंकि मैं कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ी थी, मैं पूरी वर्ड टू वर्ड सारी टॉपिक पढ़ी थी। ये मेरी स्ट्रैटेजी थी कि मैं OPTIONAL को अपने हाथ में लेकर चलूँ। और जैसे कि मैं बताई थी कि ये OPTIONAL आपका इंटरव्यू में भी आपको, अ, हेल्प करेगा, तो मुझसे तो OPTIONAL से इंटरव्यू में भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इसलिए ये देखिए कि यहाँ पे बिहार में जब आप इंटरव्यू देने जाते हो पर्सनैलिटी टेस्ट, तो उससे आपका OPTIONAL से क्वेश्चन ये लोग बहुत पूछते हैं। ये हमेशा से रहा है और ये आगे भी रहेगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि आगे आने वाले दिनों में जब भी आप इंटरव्यू देने जाओ तो आपको ये फ़ायदा होगा। तो अपनी OPTIONAL पे कमांड रखिए। ये बुक लिस्ट है हिंदी और इंग्लिश मीडियम के लिए, इससे ज़्यादा बाहर जाने के लिए आपको कोई ज़रूरत नहीं है, ये बहुत एनफ है, आप इतने ही कंप्लीट कर लो। अगर आप एन सी ई आर टी एक बार अच्छे से पढ़ जाओगे ना तो आपको बेसिक जो नॉलेज होते हैं, यानी कि GEOGRAPHY में आपका कोई भी क्वेश्चन आएगा ना तो आप छोड़ नहीं सकोगे, ऐसा हो जाएगा कि आप उसमें कुछ ना कुछ ज़रूर लिख कर आ पाओगे। और फिजिकल GEOGRAPHY के लिए सविंदर सिंह, ह्यूमन GEOGRAPHY के लिए माजिद हुसैन और इंडियन GEOGRAPHY के लिए भी माजिद हुसैन, ये तीन बुक रेफरेंस बुक है, मोटी मोटी बुक होती है, तो इसको भी आप लोग अपने हिसाब से जो सिलेबस में टॉपिक है बस वो टॉपिक के हिसाब से पढ़ते जाइए, पूरी बुक को कवर करने की ज़रूरत नहीं है। हार्ड वर्क के साथ एक स्मार्ट वर्क भी करना होता है, उसको आप लोग को समझना होगा कि कैसे आप लोग स्मार्ट वर्क कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप लोग को ऑनलाइन, अ, सोर्सेज में जाना है तो वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर कर चुकी, चुकी हूँ, वो दोनों भी आप लोग ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस को ज़रूर देख सकते हो, ठीक है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही है, लेकिन लास्टली मैं यही बात बोलूँगी, मेक your own choices, है कि नहीं। अल्टीमेटली आपकी चॉइसेस होनी चाहिए कि आप कैसे पढ़ पा रहे हो, क्या बुक से पढ़ पा रहे हो, कोचिंग की ज़रूरत है या फिर ऑनलाइन आपको चैनल की ज़रूरत है, कैसे आप पढ़ पा रहे हो वो आपकी एक कंफर्ट जोन होती है, उस कंफर्ट जोन में ही रह के आप अपनी स्टडी कीजिए। ऐसा नहीं है कि मैं जो बुक लिस्ट यहाँ पे दे रही हूँ जैसे मैं अपना पढ़ी हूँ वैसे ही आप लोग पढ़ो, वैसा नहीं है। आप लोग को जो मेरी बातें अच्छी लगती है ना उसको आप लोग अपने जो रूटीन है उसमें आप लोग इंक्लूड कर लो, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी की पूरी मुझे ही कॉपी कर लो, ऐसा नहीं हो पाएगा। Make your own choices ultimately, यही आपको जो है अल्टीमेटली आपके गोल्स तक पहुंचाएगा।
तो आज के लिए बस इतनी ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग कल दूसरे टॉपिक के साथ बात करेंगे। आपकी कोई भी और सजेशन है या फिर आपकी और भी कोई क्वेरीज है तो ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, मैं उसमें भी आप लोगों के साथ ज़रूर बात करने वाली हूँ। और अगर ये सारे लेसन्स आपको हेल्पफुल होते हैं तो ज़रूर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, जो भी BPSC की तैयारी कर पा रहे हैं तो उनकी भी यहाँ पे उनको एक प्रॉपर गाइडेंस मिल पाए और उनकी अगर कोई डाउट है तो वो डिस्ट्रॉय हो सके। और साथ ही साथ मेरे साथ जुड़ने के लिए आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि डेली 11 बजे आपको यहाँ पे वीडियोस देखने को मिलते हैं। तो जब भी मैं अपलोड कर सकूँ एटलीस्ट आपसे ये वीडियोस मिस ना हो, उसके लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं कल हम लोग इसी टाइम पे। आज के लिए इतना ही। Thank you.